दोस्तों से पेक सेटिंग मैंने अपने फोन में आन किया उसके बाद इस फोन के उपर मैं जिटने भी फोन रख रहा हूँ ना वो चार्ज होने लग जा रहे है अब आप सोचों कि यार क्या फेक रहा है ऐसा पॉसिबल ही नहीं है मैं आपको लाइप गूरूप दिखाता हू इस फोन को इसके उपर मैं लाके आपके सामने रख रहा हूँ आप यहाँ पे खुदी देख लीजिए कोई भी फोन इस समय चार्ज से करेक्ट नहीं है और इसकी चार्जिंग स्टार्ट हो चुकी है यहाँ भी दोस्तों आप उपर भी देख सकते हो यह चार्ज हो रहा है जैसे मैं हटा दे रहा हूँ चार्जिंग यहाँ पे आप देख लीजिए बंद हो चुकी है अब ऐसे ही यही फोन नहीं मैं आपको एक और फोन रख के दिखाता हूँ जैसे कि यह वाला फोन हम इसके उपर लाके रख देते हैं आपके सामने आप यहाँ पे देख खुदी और फिर से चार्ज होना शुरू हो गया तो आखिर ऐसा क्या मैंने मैजिक वाली सेटिंग आउन कर दिया इस फोन में कि इसके उपर मैं जो भी फोन रख रहा हूँ वो चार्ज होने लग जा रहे हैं इस वीडियो में इसमें आपको वही सेटिंग बताने वाला हू कि कैसे आप सेटिंग आउन कर दोगे अपने फोन में उसके बाद अपने फोन के उपर जो भी फोन रखोगे न वो चार्ज होने लग जाएंगे ये ट्रिक दोस्तों सीखने के बाद ना हर कोई चोकने वाला है तो ज्यादा टाइम नहीं लूँगा चले मिस वीडियो को प्रूट करना क्योंकि तनी खतरनाक ट्रिक लिक आया हूँ हो सके तो वीडियो को लाइक और शेर भी कर देना सबसे पहले मैं आपको अब धी दिखा देता हूँ अब यह आपधे आप देख लिए मैंने फौन को बंद कर दिया है अड़ हम कोई वी फोन रखेंगे तो चार्ज नहीं हो रहा आप यहाँ पे देख सकते हो, उपर भी आप देख लेजिए, इस समय चार्ज नहीं हो रहा, क्योंकि मैंने वो सेटिंग बन करी है, आप यहाँ पे खुद देख सकते हो, तो अभी फोन कोई भी चार्ज नहीं हो रहा, यह वाला भी मैं रख के आपको दिखा जाता हूँ, इस समय हम कोई भी फोन इसके उपर रख दे, अभी कोई भी फोन चार्ज नहीं हो रहा, अब चलिए मैं आपको बता दो कि अखिरो सेटिंग है कौन सी, जिसे ओन करने के बाद, कोई भी फोन रखोगे अपने फोन के पीछे, तो वो चार्ज होने लग जाएगी, ठीक है, तो उ जितने भी फोन आते हैं, 101%, उसमें आपको बैटरी वाली सेटिंग देखने को मिल जाएगी, आप यहाँ पर देख सकते हो, तो आपको सिंपली इसे इनेबल करना है, इसे जब आप उपेइन करोगे, तो नीचे दोस्तों आपको एक सिक्रेट सेटिंग देखने को मिलेगा, तो यह सेटिंग दोस्तों आपको अपने फोन में खोजना है, अगर आपको आपके पास ऐसा फोन है जिसमें दोस्तों Reverse Charging या फिर Wireless Charging का सपोर्ट नहीं है, तो ऑनिसे में दोस्तों आपके फोन में यह सेटिंग नहीं मिलेगा, अगर आपके फोन में वायले लिस 101% मिल जाएगा तो आपको simply ये बंद रहता है by default तो आपको इसे enable कर देना है यहां से आपको open कर देना है open करने की बाद दोस्तों आपके फोन में फीचर activate हो चुकी है अब दोस्तों आप अपने फोन के पीछे जितने भी फोन रखोगे वो चार्ज होने शुरू हो जाएंगे अब यहां पर दोस्तों आप खुद देख लिजे लाइफ टेस्ट करके मैं दिखा रहा हूँ ऐसा कुछ नहीं कि दोस्तों मैं edit किया हूँ आप यहां पर खुद ही इस समय हमारा फोन चार्ज हो रहा है अब जरूरी नहीं है कि सिप पॉस्तिफ एंडोएड अगर आपके पास आइफोन है तो आप आइफोन को भी चार्ज कर सकते हो यहां पर आपको देख लिजिए आइफोन को सिप इसके उपर रखना है आटोमेटिक चार्जिंग शुरू हो चुकी है उपर आप देख सकते हो फोन चार्ज हो रहा है यहां पर मैं पास लाकर आपको दिखा देता हूँ देख सकते हो चार्ज हो रहा है तो आखिर यह सेट दोस्तों मैंने आपको बता दिया अगर आपके फोन में wireless charging का support है तभी मिलेगा इस बात का ध्यान रखना अगर आपके पास दोस्तों ऐसा फोन है जिसमें wireless charging का support नहीं है तो ऐसे में दोस्तों यह setting आपके फोन में नहीं मिलेगी अब आप लोगों में से इतने लोगों के फोन के लिए खतरनाक सेटिंग लेक्या हुँगा तो फटा पर दोस्तों अपने फोन का नाम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दो and इस वीडियो को या लाइक और शेर कर दो इतनी कम्माल की सेटिंग लाए हो तो प्लीज या लाइक और शेर तो बनता है ना शेर कर दो and चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो thank you guys bye and take care कर दो बनता है लाइक और शेर कर दो बनता है